हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों के मन में बहुत बार क्वेश्चंस आता होगा कि कैसे हम एक छोटे से अमाउंट को बड़ा बना सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत सारे स्टूडेंट भी देख रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, छोटे-छोटे अमाउंट को आप invest करके एक बड़े अमाउंट के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो खुद सेल्फ डिपेंड बन सकते हैं आप, ताकि आगे आप फाइनेंशियली फ्री हो सकें। तो इस टाइप के वीडियो की सीरीज़ मैंने स्टार्ट की है। यदि आप इस वीडियो को, इस टाइप के वीडियो को कंटिन्यू चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए। साथ साथ कमाई करना भी सीख लें, यानी थोड़ा-थोड़ा अमाउंट इकट्ठा करके यदि आप उसे बड़ा बनाना चाहते हैं तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सा तरीका है कि आपको, तो आपके मन में एक और क्वेश्चन आता होगा कि हम ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पर invest करके एक छोटे अमाउंट को बड़ा बना सकते हैं। तो आपको invest करना है mutual fund में। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आप एक स्टूडेंट भी हैं और आपके पास में थोड़ा बहुत ही अमाउंट है जिसे आपने आपकी पॉकेट मनी या किसी गिफ्ट या कहीं से भी अचीव किया है या आपके पास में इकट्ठा, और आप उस अमाउंट को इकट्ठा कर तो आप उस अमाउंट को invest करके एक बड़ा अमाउंट बना सकते हैं। तो कौन से वो पांच best 5 mutual fund है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। अब यदि आपको mutual fund की थोड़ी सी भी जानकारी नहीं है तो आपके मन में एक क्वेश्चन आता ही होगा और जाहिर सी बात है आना भी चाहिए कि यदि आपने अपने पैसे को, चाहे वो सौ रुपये हो, पाँच सौ रुपये हो या हज़ार हो, जी हाँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही सुना, आप एक छोटा सा अमाउंट सौ रुपये या इससे भी कम अमाउंट को इसमें invest कर सकते हैं। कुछ ऐसे स्पेशल फंड हैं जिसमें सौ रुपये से भी कम को आप लगा सकते हैं। तो सौ रुपये तो आप अवेलेबल कर ही सकते हैं अपने लिए, तो आप सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। तो बाकी आपके पास यदि इससे ज़्यादा अमाउंट है तो आप उसे भी invest कर सकते हैं। तो बात कर रहे थे हम कि ये जो मनी आप जो मार्केट में लगा रहे हैं या mutual fund में लगा रहे हैं, आखिर ये मनी जाती कहाँ है। तो ध्यान रखिए, उसमें वैसे ही ऑलरेडी ये लिखा हुआ होता है या मेंशन होता है कि mutual funds are generally based on market, यानी यानी हम कह सकते हैं कि वो पैसा जो आपने लगाया है या invest किया है वो मार्केट में ही रहता है, यानी शेयर में रहता है। यानी आपने जो पैसा invest किया है, चाहे वो इक्विटी वाला है, मीन्स यदि इक्विटी वाला mutual fund है तो हम कह सकते हैं कि जो टोटल मनी आपने invest की है वो पूरी शेयर में ही रहती है। सपोज कीजिए कि यदि कोई भी पर्सन किसी भी कंपनी के पूरे शेयर्स को परचेस कर लेता है और उसने जितने भी शेयर्स में invest किया है, चाहे उसने यदि पूरे शेयर्स खरीद लिए और यदि उन शेयर्स की वैल्यू कुछ समय बाद जैसे ही उसने invest किया है उसके बाद यदि शेयर्स की वैल्यू डाउन हो जाती है तो उसको रिटर्न्स भी कम मिलेगा, यानी उसको प्रॉफिट की बजाय यहाँ पर हो जाएगा लॉस। तो फ्रेंड्स डरिए मत, mutual funds में ऐसा नहीं होता है। Mutual fund एक तरह से सिक्योर है, क्योंकि सपोज कीजिए यदि किसी भी पर्सन ने एक हज़ार रुपये invest किए हैं तो वो किसी एक कंपनी में नहीं लग के बहुत सारी कंपनियों में लग जाते हैं, यानी डाइवर्ट हो जाते हैं। आप समझ सकते हैं कि बहुत सारे पीपल्स के बीच में या कंपनियों के बीच में वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं।
और इसके लिए कंपनियां एक फंड मैनेजर भी रखती हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट बात, ये जो मैनेजर्स होते हैं ये वेल क्वालिफाइड होते हैं, इनको पूरी नॉलेज होती है share market के बारे में कि जो आपने पैसा invest किया है, ऐसे बहुत सारे पर्सन है जो इस टाइप से mutual fund में मनी को invest करते हैं। उसके बाद ये फंड मैनेजर को पूरी नॉलेज होती है कि किस शेयर को हमें परचेस करना चाहिए, कौन सा शेयर उन्हें बेनिफिट दे सकता है, कितना प्रॉफिट किस शेयर से हो सकता है, किस शेयर्स के डाउन होने के चांसेस हैं, तो पूरा नॉलेज इन फंड मैनेजर के पास में होता है। और साथ ही ये भी उन्हें पूरा नॉलेज होता है कि किस कंपनी के शेयर में कितना पैसा लगाना चाहिए, ताकि जिन भी पर्सन्स ने, या चाहे वो स्टूडेंट हो या कोई भी व्यक्ति हो जिन्होंने mutual fund में invest किया है या जो mutual fund के सब्सक्राइबर हैं, उन्हें अच्छा रिटर्न यहाँ पर मिल सके। तो क्योंकि यहाँ पर जो फंड मैनेजर होता है वही invest करते हैं share market में, तो वो इसकी पूरी समझ रखते हैं कि जहाँ जहाँ पर वो invest कर रहे हैं, कहीं एक आध जगह से यदि उन्हें लॉस हो गया हो तो बाकी जगह से उन्हें प्रॉफिट हो जाए और ओवरऑल या नेट प्रॉफिट उनको मिले, यानी लॉस उनको यहाँ पर नहीं मिलेगा। किसकी बात की जा रही है यहाँ पर? जिन्होंने mutual fund में invest किया, यानी जिनने mutual fund में अपना पैसा लगाया है उन्हें ओवरऑल यहाँ पर प्रॉफिट ही मिलेगा। फिर यदि आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि क्या हमें फंड मैनेजर को कोई एक्स्ट्रा फीस पे करना होगी, तो बिल्कुल नहीं, आप बेफिक्र हो जाइए, आपको फंड मैनेजर को कोई भी फीस पे नहीं करनी है। ये जो फंड मैनेजर होते हैं ये कंपनियां अपने यहाँ रखती हैं और ये कंपनियां ही इन्हें फ़ीस पे करती हैं। सिर्फ ये share market के उतार चढ़ाव जो भी share market में चल रहा है उसकी जानकारी रखते हैं। तो अब बात करते हैं यदि आप किसी mutual fund में invest करते हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आपको सबसे एक नंबर एक पर जो बात ध्यान रखनी है वो ध्यान रखना है उसका एक्सपेंस रेशियो और उसका एग्जिट लोड, यानी जब भी आप अपने पैसे को विड्रॉ करें तो उस पर कितने चार्जेस लगेंगे, यानी आपका कितना पैसा वहाँ पर लगने वाला है। इसमें भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती है। जैसे मान लीजिए आपने एक साल से पहले अपना पैसा विड्रॉल कर लिया तो इसमें कुछ ना कुछ एग्जिट लोड ज़रूर होता है। किसी में ये तीन महीने का हो सकता है, किसी में ये एक महीने का हो सकता है। यानी सरल भाषा में इसको समझे तो जैसे आपने एक साल से पहले अपना पैसा विड्रॉल कर लिया तो यहाँ पर शॉर्ट टर्म कैपिटल चार्जेस भी अप्लाई हो सकते हैं, यानी आपका कुछ ना कुछ अमाउंट यहाँ पर काट लिया जाएगा। यानी आप सचमुच अपना पैसा mutual fund के साथ invest करना चाहते हैं तो आप इस बात को भूल जाइए कि मुझे एक साल से पहले अपनी मनी को विड्रॉल यहाँ पर करना है। तो आपको माइंड में ये सेट कर लेना है कि कम से कम मुझे अपना पैसा एक साल के लिए तो mutual fund में रखना ही है, उसके बाद ही मैं इसे विड्रॉ करूंगा। जैसे हम बैंक में अपनी सैलरी को रखते हैं, वहाँ पर भी हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में ब्याज नहीं मिलता है, फिर भी हम अपनी सैलरी को वहाँ पड़े रहने देते हैं। सेम उसी टाइप से आपको एक साल तक अपने पैसे को mutual fund में रखना है।
तो आइए अब हम अपने मेन टॉपिक पर आते हैं, जिससे हमने वीडियो स्टार्ट किया था कि वो best 5 mutual fund आखिर कौन से हैं। आप सभी को उसका वेट होगा। तो सबसे पहले मैं उनके आपको नाम बता देती हूँ कि कौन से हैं वो best 5 mutual fund जिनमें आपको invest करना है और जो आपके लिए सेफ एंड सिक्योर हो सकते हैं, साथ ही आपको अच्छे रिटर्न्स भी वो प्रोवाइड कर सकते हैं। तो नंबर एक पर आता है आईसीआईसीआई का Prudential technology direct plan growth. एक पर रखने का रीज़न यही है कि इसके जो रिटर्न्स है वो बहुत अच्छे हैं और ये इक्विटी टाइप का mutual fund है। अब बात कर लेते हैं इसके एक साल, तीन साल, पाँच साल और ओवरऑल ईयर्स के रिटर्न्स हमें क्या मिलने वाले हैं। तो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं वन ईयर्स के रिटर्न्स की। तो वन ईयर्स के रिटर्न्स देखिए आप वन फोर्टी परसेंट, जो कि बहुत अच्छे रिटर्न्स है अदर के कंपैरिजन यदि इसका किया जाएगा, अदर mutual fund के साथ यदि इसका कंपैरिजन किया जाता है तो। और थ्री इयर्स के रिटर्न्स यहाँ पर रहे हैं thirty three point zero seven percent और फाइव इयर्स के रिटर्न्स यहाँ पर रहे हैं twenty six point two zero percent. और ओवरऑल रिजल्ट को यदि इसके देखते हैं तो वो रहा है यहाँ पर twenty five point nine zero percent. तो देखिए ओवरऑल यदि हमने देख लिया वन ईयर, थ्री इयर्स और फाइव इयर्स तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स ही हमें प्रोवाइड कर रहा है। तो इसीलिए इसको मैंने नंबर एक पर रखा है क्योंकि इससे काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और because ये जो mutual fund है एक टेक्नोलॉजी mutual fund है, क्योंकि आज के टाइम पे जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो रही है, तो इसके भी ग्रो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। यानी ये डाउन होने के इसके चांसेस यदि देखे जाए तो बहुत मिनिमम है और ग्रो होने के चांसेस इसके बहुत ज़्यादा है, इसलिए आप इसमें invest करने में सेफ एंड सिक्योर फील कर सकते हैं। बात करें कि यदि इसमें invest ना करें तो इसका अल्टरनेटिव कौन सा mutual fund हो सकता है। Aditya Birla Sun Life digital fund direct growth, वो भी सेम इसी कैटेगरी और इसी टाइप का फंड है। तो आप खुद ये डिसीजन ले सकते हैं क्योंकि दोनों सेम टाइप के फंड है, दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। आपको जिसमें invest करना है दोनों ही सेम टाइप के हैं, सेम कैटेगरी के हैं और दोनों के ही रिटर्न्स जो हैं काफ़ी अच्छे हैं। नंबर दो पे आता है Mirae Asset emerging blue chip fund direct growth. ये फंड भी काफ़ी अच्छा है जो कि लार्ज कैप और मिड कैप के इक्विटी टाइप का एक फंड है। फ्रेंड्स इसके भी रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं। देख लेते हैं one years, three years, five years and overall returns कैसे हैं इसके या कितने परसेंटेज हैं। तो वन ईयर्स के रिटर्न्स हैं इसके seventy one point three zero percent, three years के हैं twenty three point three zero percent and five years के हैं twenty three point zero zero. And बात करते हैं इसकी ओवरऑल रिटर्न्स की तो वो मिलते हैं यहाँ पर twenty five point two zero percent.
नंबर तीन पे आता है SBI small cap fund direct growth. ये भी काफ़ी अच्छा फंड है, बट ये एक रिस्की फंड है। क्यों है ये मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए, क्योंकि जो स्मॉल कैप फंड होते हैं तो जब भी मार्केट डाउन होता है तो सबसे पहले इन्हीं फंड वाले कंपनियों की सबसे ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है। और यदि इसके कंपैरिजन में हम बात करें मिड कैप और लार्ज कैप की, तो उन पर लेट असर पड़ता है, या हम कह सकते हैं कि जो सबसे पहले फ़र्क दिखाई देगा आपको स्मॉल कैप पर दिखाई देगा, उसके बाद मिड कैप और लार्ज कैप पर। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि एक रिस्की फंड है, तो इसमें जो रिटर्न्स मिलने के चांसेस होते हैं वो भी ज़्यादा होते हैं, यानी हाई रिस्क हाई रिटर्न, और सेम वैसे ही इसके डाउन होने के भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यदि आप स्मॉल कैप फंड में invest करना चाहते हैं तो ये फंड आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। बात करते हैं इसके one year, three years, five years and overall returns की। तो वन ईयर्स के रिटर्न्स इसके eighty eight point two zero, three years के हैं twenty two point one zero, five years twenty four point two zero and overall returns इसके twenty seven point four zero. Number चार पे आता है PGIM India direct fund growth. ये एक फ्लेक्सी कैप फंड है और यदि आप इसका अल्टरनेट यूज़ करना चाहते हैं तो पराग पारेख वाले फंड में भी आप invest कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके one year, three years, five years and overall returns की। तो वन ईयर्स में मिलते हैं आपको यहाँ पर seventy nine point seven zero percent, three years में twenty three point eight zero percent और फाइव ईयर्स में twenty nine twenty one point one zero percent और ओवरऑल की बात की जाए तो sixteen point one zero percent. यदि आप यदि आप फ्लैक्सी कैप में invest करना चाहते हैं तो इसका जो अल्टरनेटिव है पराग पारेख, आप उसमें भी यहाँ पर invest कर सकते हैं। नंबर पाँच पे आता है quant tax plan direct growth. ये एक टैक्स सेवर mutual fund है। यदि आप अपना टैक्स बचाना चाहते हैं तो इस टाइप के mutual fund में आप invest कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एटीसी में भी छूट मिलेगी। बस इसकी एक कंडीशन होती है, यानी जितने भी टैक्स सेवर mutual fund होते हैं उन सभी की यही कंडीशन होती है कि इनका थ्री इयर्स एलोकेशन पीरियड होता है, यानी आप अपने पैसे को जो भी अमाउंट आपने यहाँ पर invest किया है उसे तीन साल से पहले विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। और इसके रिटर्न्स देख लें तो रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं। वन ईयर्स के रिटर्न्स को यदि देखा जाए तो one hundred ten percent, three years के रिटर्न्स है इसके thirty one point five zero, five years के रिटर्न्स है इसके twenty four point nine zero और ओवरऑल रिटर्न्स को यदि देखा जाए तो twenty one point seven zero. तो फ्रेंड्स, ये फाइव mutual fund जो जितने भी ओवरऑल mutual fund हैं उनमें से मैंने फाइव बेस्ट mutual fund को शॉर्टलिस्ट करा है और इनमें मैंने खुद ने भी invest किया है। तो ये मेरे according five best mutual fund है। यदि आप इस, इनके अलावा किसी और में invest करना चाहते हैं जो आपको बेस्ट लगे तो आप उनमें invest कर सकते हैं। पर आपको मिलते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.